हेलो एवरीवन, हमने पिछले चैप्टर्स में कुछ लेक्चर्स कवर किए थे और इस बीच हमने कुछ डिले भी किया है नेक्स्ट लेक्चर लाने में due to some medical emergencies. तो चलिए आज हम शुरू करते हैं यूनिट टू का human evolution, जिसमें चैप्टर फाइव है हमारा primates Past and प्रेजेंट्स, जिसमें आज हम मोस्टली दो टॉपिक कवर करेंगे, common primate traits, the various living primates. तो चलिए शुरू करते हैं। Common primate traits. Except for humans, the bodies of primates are covered with dense hair or fur, which provides insulation. जैसा कि हम सब जानते हैं, हम सब प्रीमेट फैमिली के ही बिलोंग करते हैं। Primates मतलब जो पहले के थे और जो डेवलपमेंट होकर आज हम इंसान बने हैं, और यहाँ तक कि जिसमें गोरिल्लास, चिंपैंजीज और ओरेंगटन्स ये सब आते हैं। तो primates में ह्यूमंस के अलावा बाकी सारे जितने भी primates हैं उनके ऊपर डेंस हेयर होता है और फर होता है, जो कि उन्हें इंसुलेशन प्रोवाइड करता है किसी भी चीज़ से, जैसे धूप हो गया, बारिश हो गया, इन सबसे इंसुलेशन प्रोवाइड करता है। The primates have a number of physical and social traits that set them apart from other mammals. Primates में कुछ फिजिकल और सोशल ट्रेट्स होते हैं जो कि अलग-अलग मैमल्स से उन्हें डिफ्रेंशिएट करते हैं, अलग करते हैं। जैसे कि हमारे पास दो पैर चलने के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं ताकि हम लोग फास्ट रनर बन जाते हैं, और हाथ हमारा ग्रेस्पिंग होता है जिससे हम किसी भी चीज़ को आसानी से होल्ड कर सकते हैं, टाइटली खींच सकते हैं, पुल कर सकते हैं, पुश कर सकते हैं। The four limbs are specially flexible, built to withstand both pushing and pulling forces. हमारे जो हाथ की हथेलियाँ होती हैं वो बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबल होती है और किसी भी चीज़ को पुल करने के लिए, पुश करने के लिए ज़्यादा काम आती है। और इसी तरह हमारे primates में भी पहले यही होता था कि पेड़ों को पकड़ना अच्छे से, फल को तोड़ना, किसी भी चीज़ को थ्रो करना, फेंकना, ये सब बहुत ही ईजी हो जाता था फोर लिम्स के फ्लेक्सिबल होने की वजह से। और the clavicule also gives primates great freedom of movement, allowing them to move the shoulders both up and down and back and forth. जो क्लेवेसिल होता है, हमारे जो गर्दन के पास जो हड्डी होती है, जो कि शोल्डर से ज्वाइंट रहती है मूव करने के लिए, वो बहुत ही अच्छा फ्रीडम प्रोवाइड करता है ताकि हमारे जो शोल्डर की वजह से जो हमारे हाथ हैं उसको हम अच्छे से मूव करें आगे की ओर, पीछे की ओर। जैसे पहले के जो हमारे मंकीज़ थे, जो primates, वो एक डाल से दूसरे डाल से लटकते थे तो उनके हाथ का मूवमेंट ज़्यादा ज़रूरत होता था किसी भी चीज़ को पकड़ने के लिए भी और किसी चीज़ को थ्रो करने के लिए भी। तो primates generally are omnivorous, that is they ate all kind of foods including insects and small animals as well as fruits, seeds, leaves and roots. The teeth of primates reflect this omnivorous diets. जो primates के जो डाइट होता है वो ओमनीवोरस होता है, यहाँ तक कि इंसेक्ट्स को लेके फल फूल हो गए, छोटे बहुत जानवर जैसे चिकन वगैरह, जैसे आज हम सब हम सब खाते हैं, कुछ लोग चिकन वगैरह खाते हैं, मीट वगैरह खाते हैं, यहाँ तक कि फल फूल भी खाते हैं, और रूट्स जैसे पोटैटो हो गया, किसी भी पेड़ की जड़ें, मूली वगैरह हो गया, ये सब हम लोग खाते रहते हैं। तो जो primates के जो टीथ होते हैं ये ओमनीवोरस डाइट को दर्शाते हैं।
Primates hands are extremely flexible. All primates have prehensile grasping hands which can be wrapped around an object. Primate का जो हाथ होता है बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबल होता है। किसी भी चीज़ को पकड़ने के लिए हम लोग अंगूठे के ज़रिए और चारों उंगलियों के ज़रिए किसी भी चीज़ को रैप कर सकते हैं। जैसे एक बॉल को थ्रो करने के लिए हम पूरे बॉल को अच्छे से हाथों से ग्रेस्प करते हैं, होल्ड करते हैं, उसके बाद जाके पूरे अपने हाथों के फ्लेक्सिबिलिटी की वजह से घुमा के हम उसको फेंक सकते हैं। तो इस तरह भी primates के हाथ होते हैं, जो कि बाकी के जानवरों में ज़्यादातर नहीं पाया जाता। Compared with other mammals, primates have a relatively larger portion of the brain devoted to vision rather than smell. तो जो primates होता है उनका जो ब्रेन का साइज होता है वो लार्जर होता है। क्यों? क्योंकि वो लोग ज़्यादातर टाइम तक पहले जीते हैं पहली बात, और उनमें सीखने की क्षमता ज़्यादा होती है, वो धीरे धीरे सीखते रहते हैं। और यहाँ तक कि किसी चीज़ को इन्फॉर्मेशन को गैदर करने के लिए वो स्मेल की बजाय अपने ब्रेन का यहाँ तक कि विज़न का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। The more slowly an animal matures and the longer it lives, the more it can learn. जितना ज़्यादा धीरे धीरे कोई भी जानवर या फिर कोई भी प्रीमेट मैच्योर होगा उतना ही लंबा वो जिएगा, प्लस उतना ही ज़्यादा वो लर्न करेगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, जैसे कि अब मच्छर, मच्छर का एक दो दिन का होता है टाइम पीरियड, गाय वगैरह हो गया, ठीक है, कुछ सालों के लिए होते हैं। और इंसान अब सेवेंटी टू हंड्रेड पहले था, वन ट्वेंटी तक था, अब धीरे धीरे कम होते जा रहा है। लेकिन हमारा जो ब्रेन का डेवलपमेंट है वो तेज़ी से बढ़ रहा है। क्यों? क्योंकि हम लोग विज़न को ज़्यादा इफेक्ट देते हैं, स्मेल को कम देते हैं। The various living primates. The order primates is traditionally divided into two suborders, the prosimians, literally pre-monkeys, and the anthropoids. The prosimians include lemurs, lorises and tarsiers. जो प्रोसिमियंस होता है उनमें ये सब जानवर के कुछ कैटेगरी की गई है, जिसमें लेमूर्स होते थे, लोरिसेस होते थे और टार्सरीज होते थे। The anthropoid suborder includes new world monkeys, old world monkeys, the lesser apes, the great apes, gorillas and chimpanzees and humans. Anthropoid की कैटेगरी में हमारे पुराने समय के मंकीज़ हो गए, आज के समय के मंकीज़ हो गए जो इस समय हैं, जिसमें से कुछ लोग एप, एप्स भी होते हैं, जिसमें गिबन्स हो गया, सियामेंग्स हो गए, ग्रेट एप्स हो गए, ओरेंगटन्स, गोरिल्लास, चिंपैंजीज और इंसान, जिसे हम लोग ह्यूमन बोलते हैं, hominins. प्रोसीमियंस क्या होता है? Prosimians depend much more on smell for information than do anthropoids. Prosimians ज़्यादातर स्मेल के ऊपर डिपेंड रहते हैं किसी चीज़ को, इन्फॉर्मेशन को गैदर करने के लिए, लेकिन जो एंथ्रोपॉइड्स होते हैं वो ज़्यादातर विजन को मानते हैं। Lemur like forms. Lemurs and their relatives the indris and the aye-ayes. Lemur और उनकी जो प्रजातियां कुछ हैं जिसमें से आई आई भी आता है, इंडरीज भी आता है, वो ज़्यादातर दो ही आइलैंड पे पाए जाते हैं। कहाँ कहाँ पे? Southern coast of Africa, Africa के जो साउदर्न कोस्ट हैं जिसमें मेडागास्कर आता है और एक कोमोरो आइलैंड्स आता है, उधर पाए जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा loris like forms. Member of loris groups found in both South East Asia and sub Saharan Africa.
लोरिस ग्रुप के जो फैमिली होते हैं वो साउथ ईस्ट एशिया में और सब सहारन अफ्रीका में पाए जाते हैं और ये नॉक्टर्नल होते हैं, यानी कि रात में ज़्यादातर चलते हैं, रात में अपना फूड को, प्रे को ढूंढते हैं, उसी को खाते हैं। जैसे चमगादड़ हो गया, उसी तरह ये भी नॉक्टर्नल होते हैं। और एबोरियल, एबोरियल मतलब ये पेड़ पे ही ज़्यादा रहते हैं और रात में अपना फूड वूड के लिए, भोजन के लिए अपने बाहर निकलते हैं घर से। एक होता है tarsiers. Tarsiers are more like anthropoids in having a reduced dependent on smell and in common with anthropoids there are their eyes are closer together and are protected by bony orbits. Tarsiers क्या होता है, anthropoids से ज़्यादातर सिमिलर होता है क्योंकि ये विजन को स्मेल के मुकाबले ज़्यादा अहमियत देता है। और बाकी anthropoids की तरह इसकी भी आंखें जो होती हैं दोनों बहुत ज़्यादा पास होती हैं, जैसे इंसानों की होती हैं, एप्स की होती हैं, गोरिल्ला की होती हैं। और इनकी आंखों के पास एक रिंग टाइप का रहता है, बोनी रहता है, ताकि इनकी आंखों को अच्छे से प्रोटेक्ट कर सके। anthropoids क्या होता है, anthropoids sub order includes human, apes and monkeys. Anthropoids में हमारे इंसान आते हैं, गोरिल्लास आते हैं, चिंपैंजीज आते हैं, ओरेंगटन्स आते हैं और एप्स वगैरह ये सब आते हैं। The anthropoid order is divided into two mainly groups, platyrrhines and catarrhines. Anthropoid का जो ऑर्डर है वो दो पार्ट में डिवाइडेड है, प्लेटेराइंस एंड द कैटेराइंस। आप इस इमेज में देख सकते हैं, एक साइड कैटेराइंस है और एक साइड है प्लेटेराइंस। कैटेराइंस में क्या होता है, इनके नोज पतले होते हैं और इनके जो दांत होते हैं वो उसमें दो प्रीमोलर्स होते हैं और एक ईयर ट्यूब, कान की ट्यूब होती है। और कैटेराइंस के चिक पाउचेस होते हैं, जैसे किसी भी चीज़ को खाने के लिए मुंह में इनकी जगह होती है, किसी भी चीज़, जैसे हम लोग अगर किसी भी चीज़ को खाते हैं, एक गुलाब जामुन जैसे हम लोग पूरा मुंह में एक साथ रख सकते हैं, साइड में हमारे गालों में फूलने के लिए जगह होती है किसी भी चीज़ को होल्ड करने के लिए, किसी भी चीज़ को खाने के लिए, उसी तरह कैटेराइंस में होती है। और इनके जो नोज टेल होते हैं, इनके जो टेल होते हैं नॉन प्रहेंसाइल टेल होते हैं, मतलब इनके पूंछ की वजह से ये लोग किसी भी चीज़ को होल्ड नहीं कर सकते हैं। जैसे कि मंकी लोग क्या करते हैं, बंदर लोग अपने पूंछ की वजह से भी लटक जाते हैं, पूंछ को पकड़ के, पूंछ से डाल को पकड़ के। लेकिन जो ये कैटेराइंस होते हैं इनकी पूंछ में ये ताकत नहीं होती है। और जो प्लेटेराइंस होते हैं इनके जो नोज होते हैं वो चौड़े चौड़े होते हैं, जैसा कि आप गोरिल्ला को देख सकते हैं। और इनके जो प्रीमोलर्स जो दांत होते हैं वो तीन होते हैं, इनमें कोई ईयर ट्यूब नहीं होता है। और इनके जो टेल होते हैं प्रीहेंसाइल होते हैं, प्रीहेंसाइल मतलब डाल को पूंछ से पकड़ के लटक सकते हैं। जो नेक्स्ट आता है new world monkeys. New world monkey मतलब आज के समय में जो बंदर है उनके बारे में। The new world species have three premolars whereas the old world species have two. आज के जो बंदर होते हैं इनके दांतों में तीन प्रीमोलार्स दांत होते हैं और जो पहले के जो ओल्ड वर्ल्ड मंकीज थे उसमें सिर्फ और सिर्फ दो थे। Some new world monkeys have a prehensile grasping tail, no old world monkeys do. आज के जो नए वर्ल्ड के जो मंकीज हैं, बंदर हैं, ये लोग अपनी पूंछ की वजह से डाल को पकड़ के लटक सकते थे। जो पुराने ज़माने के जो मंकीज़ थे, ओल्ड वर्ल्ड मंकीज़, वो लोग ऐसा नहीं कर सकते थे। उनकी जो टेल थी वो पकड़ने के लिए किसी चीज़ को बनी नहीं थी।
All the New World monkeys are completely arboreal. Then vary a lot in size of their groups and their food ranges from insect to nectar and sap to fruits and leaves. जो नए वर्ल्ड के मंकीज हैं वो पूरी तरह से एर्बोरियल होते हैं, यानी कि ये लोग ज़्यादातर पेड़ों, पेड़ पौधे पे ही रहते हैं पूरी तरह से, ज़मीन पे ज़्यादातर ये नहीं रहते हैं। ज़मीन पे सिर्फ और सिर्फ आएंगे तो अपने फूड को लेने के लिए खाएंगे और वापस चले जाएंगे पेड़ों पे। They vary a lot in the size of their groups. ये लोग ज़्यादातर ग्रुप में रहते थे और इनके जो फूड्स का रेंज होता था, ये लोग खाते क्या थे डाइट, उसमें से इंसेक्ट्स आता था नेक्टर के लिए और सैप टू फ्रूट्स और लीव्स, जो पेड़ पौधे के पत्ते हो गए, फ्रूट हो गए, ये सब खाते थे। The old world monkeys और cercopithecoids are related more closely to human than to new world monkeys. They have the same number of teeths as apes and humans. जो ओल्ड वर्ल्ड मंकीज थे, पुराने ज़माने के जो बंदर थे, वो लोग इंसानों से ज़्यादातर मेल करते थे। जैसे कि इनकी आंखें दोनों ज़्यादा पास में रहेंगी, उनकी जो नोज रहेंगी वो ब्रॉडर नहीं होगा और इनके जो टेल होगा वो ग्रेस्पिंग टाइप का नहीं रहेगा। और जो इनके जो टीथ्स होते हैं, टीथ के नंबर्स होते हैं, वो ज़्यादातर एप्स और ह्यूमंस के मुकाबले बराबर ही रहते हैं, लगभग सिमिलर रहते हैं। There are two major sub families of old world monkeys, the colobines and the cercopithecines. Old world monkeys के दो सब फैमिलीज होती थी, एक होता है कोलोबाइंस और एक सेर्कोपिथेकाइंस। अब हम पढ़ते हैं the hominids, apes and humans. The hominid groups include three separate families, the lesser apes और हाइलोबेटिड्स, जिसमें से आते हैं हमारे गिबन्स हो गए, सियामैंग्स हो गए, द ग्रेट एप्स और पोंगिड्स, जिसमें ओरेंगटन्स आते हैं, गोरिल्लास होते हैं और चिंपैंजीज होते हैं। और आता है हमारा जो थर्ड कैटेगरी है ह्यूमंस या फिर hominins. Hominid molars are flat and rounded compared to those of other anthropoids and have what is called a Y5 pattern on the lower molars. That is, the lower molars have 5 cusps with a Y-shaped groove opening toward the cheek running between them. यानी कि होमोलाइड्स के जो दांत होते हैं ये लगभग 5 मोलार्स के साथ होते हैं और जिनमें कि वाई पैटर्न बनता है। जैसे कि ये दांतों के डिज़ाइन अगर आप ऊपर से देखेंगे किसी भी दांत को, जैसे अगर आपके दांत टूटे होंगे तो आप देखे होंगे उसमें वाई का पैटर्न होता है, इस तरह का वाई एक प्रकार से बना रहता है। ठीक है, तो यही सब हमारे होमोनाइड की निशानी होती है, जो कि हमारे पहले के जो एंसेस्टर्स होते थे उनमें भी यही चीज़ खूबियाँ पाई जाती थी। The skeletal and dental features that hominids share point towards their common ancestry. The skeleton, the skeletal and dental features that the hominids share points towards their common ancestry. ये जो स्केलेटन हमारे जो होते हैं, खोपड़ियाँ हो गई और जो दांतों के फीचर होते हैं वो होमिनाइड्स के, वो पुराने ज़माने के जो कॉमन एंसेस्ट्री होती है उसको डिनोट करता है। Their protein and DNA shows many similarities to, इनके जो प्रोटीन्स होते हैं और जो डीएनए हम लोग का जो डीएनए का स्ट्रक्चर होता है वो भी हमारे एंसेस्टर के, के हिसाब से ज़्यादातर सिमिलरिटी दिखने को मिलती है। This genetics likeness is particularly strong among chimpanzees, gorillas and humans. तो ये जो जेनेटिक लाइकनेस होती है, जो जेनेटिक सिमिलरिटीज होती है, वो ज़्यादातर चिंपैंजीज, गोरिल्लास और ह्यूमंस, हम तीनों में ज़्यादातर सेम दिखने को मिलती हैं।
Gibbons and siamangs. The agile gibbons and their close relatives the siamangs are found in the jungles of South East Asia. ये सब साउथ ईस्ट एशिया में पाए जाते हैं गिबन्स और siamangs. Orangutans survive only on the islands of Borneo and Sumatra. Orangutans क्या होते हैं, सिर्फ और सिर्फ बोर्नियो और सुमात्रा के जो आइलैंड्स हैं इंडोनेशिया साइड में, उधर ही ज़्यादातर ये पाए जाते हैं। और जो थर्ड होता है हमारा gorilla. Gorillas are found in the lowland areas of western equatorial Africa and in the mountain ranges of Congo, Uganda and Rwanda. ये सब इक्वेटोरियल अफ्रीका का जो रीजन होता है जहाँ पे इक्वेटर पास होता है, उस साइड के माउंटेन्स एरिया में ज़्यादातर पाए जाते हैं और कॉन्गो, युगांडा और रवांडा के माउंटेन्स एरिया में भी पाए जाते हैं। To support the weight of massive chest, gorillas travel mostly on the ground on all four in the form of locomotion known as knuckle walking. Gorilla का क्या होता है, वेट काफ़ी ज़्यादा होता है, तो ये अपने सिर्फ और सिर्फ दो पैरों पे ज़्यादा देर तक टाइम तक रह नहीं सकता है, इसलिए वो ज़्यादातर चलने के लिए अपने चारों दोनों पैर और दोनों हाथों का उपयोग करता है। उनके दोनों पैर तो नॉर्मली पैर की तरह चलेंगे और जो इनके दोनों हाथ होते हैं वो नकल वॉकिंग होता है। नकल वॉकिंग कह सकते हैं आप, उंगलियों के बलबूते आप चलेंगे, उस तरह से बोलते हैं नकल वॉकिंग। तो गोरिल्ला क्या करता है, अपनी दोनों हाथों के पंजों के जो उंगलियां हैं, उंगलियों के सहारे वो आगे की ओर चलता है, जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं, इसी को बोलते हैं नकल वॉकिंग। लेकिन जब इसको कुछ खाना पीना खाना होता है तो ज़्यादातर खड़ा हो जाता है या फिर किसी उठा किसी चीज़ को फल को तोड़ने के लिए अपने हाथों का उपयोग करता है और बैठ के आराम से खाता है। लेकिन अगर ज़्यादातर दूर तक उसको चलना है तो नकल वॉकिंग करता है वो, क्योंकि इसका वेट ही इतना ज़्यादा मैसिव होता है कि इसके पैरों पे ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा। नेक्स्ट होता है हमारा chimpanzees. Chimpanzees live in the forested area of Africa from Guinea Bissau in the west to Tanzania in the east. Chimpanzees Africa के फॉरेस्ट एरिया में ज़्यादातर पाए जाते हैं, गिनिया बिसाऊ से लेकर तंजानिया तक। नेक्स्ट होता है हमारा hominins. According to the classification we use here the hominoids we call hominins include only one living species, modern human, modern humans. जो hominins की जो हमारी कैटेगरी थी वो आज सिर्फ और सिर्फ एक ही कैटेगरी, एक ही स्पीसीज में रह गई है, जिसे हम लोग मॉडर्न ह्यूमन बोलते हैं, यानी हम और आप। तो अभी के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much guys.